Hello everyone, welcome to Lucky Education. और आज हम डिस्कस करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक और बहुत ही शानदार टॉपिक और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है Neo Determinism. Class 12 की Geography और आपका चैप्टर नंबर 1 है human geography nature and scope और बुक है हमारी Fundamentals of Human Geography. ये जो टॉपिक है आपका मोस्टली हर एग्जाम में पूछा जाता है, चाहे आपके क्लास टेस्ट हो या फिर आपके बोर्ड एग्जाम हो या फिर आपके कॉम्पिटिशन एग्जाम हो, इस वाले टॉपिक में से बहुत ही ज्यादा क्वेश्चन आते हैं Neo Determinism. ठीक है, Geography को पढ़ने की कुछ अप्रोच है, उसमें से एक अप्रोच है आपके Neo Determinism. ठीक है, तो इसकी शुरुआत करते हैं। क्या है Neo Determinism, किसने दिया, we will discuss each and everything related to this topic. सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें जो पूछा जाता है, ये जो Neo Determinism का जो कॉन्सेप्ट है ये दिया किसने था? ये कॉन्सेप्ट दिया था Griffith Taylor. ये भाई साहब है आपके Griffith Taylor, इन्होंने Neo Determinism का कॉन्सेप्ट दिया था। देखो मैं आपको थोड़ी सी बैकग्राउंड बता देता हूँ, हालांकि मैंने इन्वायरमेंटल डिटर्मिनिज्म पर ऑलरेडी एक video में बना चुका हूँ, तो आप उसको जरूर देखें इन्वायरमेंटल डिटर्मिनिज्म क्या है। ठीक है, Geography की स्टडी करने की तीन अप्रोचेज यहाँ पे दे रखी हैं। तीन अप्रोचेज हैं जो ज्योग्राफर्स ने स्टडी करने के लिए दी हैं। पहली अप्रोच है इन्वायरमेंटल डिटर्मिनिज्म, ठीक है, दूसरी अप्रोच है पॉसिबलिज्म और तीसरी अप्रोच है Neo Determinism. ठीक है, हल्का सा मैं अंतर बता देता हूँ। इन्वायरमेंटल डिटर्मिनिज्म वो अप्रोच है जहां पर बताया जाता है कि इन्वायरमेंट डोमिनेट करता है ओवर मैन। पहले के टाइम पे, शुरुआत में, एंशिएंट टाइम पे क्या होता था, हम इन्वायरमेंट के हिसाब से रहते थे, इन्वायरमेंटल कंडीशंस के हिसाब से इंसान को रहना पड़ता था, लेवल ऑफ टेक्नोलॉजी बहुत लो था, तो मतलब पहले नेचर का बड़ा दबदबा हुआ करता था, नेचर डोमिनेट करता था ओवर ह्यूमन बींग्स। तो ये है इन्वायरमेंटल डिटर्मिनिज्म। समय गुजरा, धीरे धीरे आपने देखने को मिलेगा टेक्नोलॉजी का लेवल बढ़ने लगा, टेक्नोलॉजी बढ़ने लगी और फिर हमने एनवायरनमेंट पर विजय हासिल करना स्टार्ट कर दिया। हालांकि हम कभी भी कितना भी प्रोग्रेस कर लें एनवायरनमेंट पर तो विजय हासिल नहीं कर सकते, मगर फिर भी कंपेरेटिवली पहले की तुलना में अब हमारे पास इतनी टेक्नोलॉजी आ गई कि हम एनवायरमेंटल कंडीशंस को फेस कर सकते हैं और ऐसी कंडीशन आ गई कि इंसान ने एनवायरनमेंट में डोमिनेट करना स्टार्ट कर दिया। यहाँ पे human dominates over the nature, उसको बोला पॉसिबलिज्म। अब पॉसिबलिज्म में दिक्कत क्या है कि अगर इंसान ज्यादा डोमिनेट करता जाएगा तो नेचर में अनबैलेंस हो जाएगा, नेचर में गड़बड़ी हो जाएगी, नेचर को हम बहुत ज्यादा हार्म कर देंगे, नेचर को इतना हार्म कर देंगे कि नेचर में कुछ बचेगा ही नहीं। आज की डेट में तो हम वही तो कर रहे हैं, पॉसिबलिज्म वाला कॉन्सेप्ट चल रहा है, धुआंधार एक्सप्लोइटेशन कर रहे हैं नेचर का, और इतना एक्सप्लोइटेशन कर दिया है कि फॉरेस्ट ही नहीं बचे, डिफॉरेस्टेशन बहुत ज्यादा कर दिया है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, समस्या ही समस्या होती आ रही है। तो पहले के टाइम पे तो इंसान डरता था, अब इंसान इतना ज्यादा निडर हो गया कि नेचर को भी बर्बाद करते जा रहा है। अगर ऐसा होता रहा तो फ्यूचर में हमारे लिए समस्या आ जाएगी। उसके बाद कॉन्सेप्ट आता है Neo Determinism. ये कहते हैं भाई साहब ना तो आपको पूरी तरह से एनवायरनमेंट पे डिपेंड होने की जरूरत है, ना ही आपको फुल फ्रीडम दी जाएगी, आप एक बीच का रास्ता निकालो। आप क्या निकालो, बीच का रास्ता, मतलब आप अपना डेवलपमेंट भी करो और साथ के साथ में नेचर को भी साथ में लेके चलो, आपको नेचर को बर्बाद करने की जरूरत नहीं है। यही कॉन्सेप्ट है Neo Determinism. ठीक है, इससे संबंधित अब चीजें हम देखेंगे, बैकग्राउंड आपको क्लियर हो गया होगा। तो पहला क्वेश्चन कि Neo Determinism का कॉन्सेप्ट किसने दिया था? Griffith Taylor, इन्होंने दिया था Neo Determinism का कॉन्सेप्ट। ये एक मिडिल पाथ है, समझ गए होंगे ना, मिडिल पाथ मतलब बीच के रास्ते की बात कर रहा है, किस किस के बीच में, इन्वायरमेंटल डिटर्मिनिज्म और पॉसिबिलिज्म के बीच के रास्ते की बात कर रहा है, ठीक है। तो इसका वीडियो मैं ऑलरेडी ला चुका हूँ, आप चेक कर लेना, एनवायरमेंटल डिटर्मिनिज्म Lucky Education आपको मिल जाएगा, इसका वीडियो भी सून आपको मिल जाएगा पॉसिबिलिज्म वाला, है ना। तो ये जो कॉन्सेप्ट है मिडिल पाथ है, किस किस के बीच में, एनवायरमेंटल डिटर्मिनिज्म और पॉसिबिलिज्म के बीच में। अब इन्होंने क्या बताया, ये भाई साहब बता रहे हैं हमारे कि he described this concept on the basis of traffic signal. Traffic signal के माध्यम से ये मतलब अपने कॉन्सेप्ट को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। कह रहे हैं कि जब रेड लाइट जल रही हो तो आपको रुक जाना चाहिए। आपने देखा होगा ट्रैफिक सिग्नल में जब रेड लाइट जल रही होती है रुक जाना है। इसका मतलब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ये भाई साहब ये कह रहे हैं कि अगर आपको लग रहा है कि नेचर में रेड सिग्नल मिल रहा है नेचर की तरफ से, आप, आप कहोगे साहब नेचर भी रेड सिग्नल देता है, बिल्कुल देता है भाई। नेचर के रेड सिग्नल का मतलब क्या है, नेचर के रेड सिग्नल का मतलब है जब लगातार तबाही होने लग जाए, लगातार आपको अभी पता चल रहा है ना आपको यार ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, अभी आपको पता चल रहा है ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं, तो ये सिग्नल ही तो है। ओजोन लेयर में होल हो गया, ये सिग्नल ही तो है। तो ऐसे में आपको रुकने की जरूरत है। रुकने की जरूरत है मतलब क्या है, रुकने की जरूरत का मतलब ये कि आप जो एक्सप्लोइटेशन कर रहे हो ना नेचर का, उसको रोकने की जरूरत है, आपको अंधाधुंध एक्सप्लोइटेशन करने की जरूरत नहीं है। दूसरा, Amber light means to get set. Amber light का मतलब है अब रुक गए, अब आपको पता है नेचर ने बोल दिया ठीक है अब मैं बिल्कुल ठीक हो चुका हूँ, अब तुम तैयार हो जाओ, है ना। और तीसरा है ग्रीन लाइट मींस गो। अब ग्रीन लाइट का मतलब ट्रैफिक में ही पता है, जैसे ग्रीन लाइट जलती है हम चलने लग जाते हैं। यहाँ पर ग्रीन लाइट का मतलब है नेचर कहेगा ठीक है अब भाई आप यूज कर सकते हो, ठीक है, अब मैंने अपने आप को हील कर लिया, ठीक है। तो कुल मिला के यहाँ पर Neo Determinism में इन्होंने Griffith Taylor ने अपने कॉन्सेप्ट को, जो ट्रैफिक लाइट वाला कॉन्सेप्ट है नेचर से कनेक्ट करने की बात कही है। कहा है कि अगर रेड सिग्नल है तो आपको रुकने की जरूरत है, आपको एक्सप्लोइटेशन कम करने की जरूरत है, आपको तरीके से चलने की जरूरत है। एम्बर है कि मतलब आप सेट हो जाओ, ठीक है, अब नेचर कह रहा है कि okay now you can start exploitation. और फिर ग्रीन लाइट का मतलब है आप बिल्कुल स्टार्ट ही कर दो, अब चलना स्टार्ट कर दो। तो ऐसे करके इन्होंने कॉन्सेप्ट को दे दिया। In the same situation, there is a neither situation of absolute necessity nor a condition of absolute freedom. That is why it is known as stop and go determinism. तो भाई साहब Neo Determinism कह रहे हैं कि ना तो आपको पूरी तरह से नेचर पर डिपेंड होने की जरूरत है और ना ही आपको फुल फ्रीडम दी जाएगी। आपको बिल्कुल नेचर जब कहता है रुको तो रुकने की जरूरत है, नेचर कहता है चलो तो चलने की जरूरत है। इसलिए इसको हम बोलते हैं Stop and Go Determinism. एक और नाम क्या है इसका, Stop and Go Determinism. इसका मतलब यह है कि आपको नेचर को अपने हिसाब से मॉडिफाई करना है, मगर इन्वायरमेंट को नुकसान नहीं पहुंचाना है। और नेचर कह रहा है मॉडिफिकेशन करने की तो ही करना है। तो it means that without harming natural environment human beings can modify nature according to their needs when nature permits the modifications. तो आपको नेचर को उसी हिसाब से मॉडिफाई करना है जब नेचर कहता है, नेचर कह रहा है कि रुको मतलब रुको, आपको आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है। अदरवाइज हम इतने सारे कॉन्सिक्वेंस देखेंगे कि भाई साहब हालत खराब हो जाएगी। Okay, human beings can use environment to fulfil their goals of development without harming environment. ये कह रहे हैं कि ह्यूमन बीइंग जो है अपने मतलब नीड्स को फुलफिल कर सकते हैं, बट ने, नेचर को हार्म नहीं करना है। इसलिए आज की डेट में एक कॉन्सेप्ट आपको पता होगा फेमस है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट। कौन सा डेवलपमेंट? Sustainable development. सेम चीजें कही गई हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट में, पूरा का पूरा यही यूज किया है Neo Determinism का कॉन्सेप्ट सस्टेनेबल डेवलपमेंट में। क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, कमेंट करके आपको बताना है what is sustainable development. Okay, if humans do not consider damage to environment it would lead to problems. अगर इंसान ने एनवायरनमेंट की प्रॉब्लम्स पे ध्यान नहीं दिया तो आप देखना फ्यूचर में समस्याओं की बाढ़ आ जाएगी। क्या-क्या समस्याएं आ, आ सकती हैं। Today damage by humans has resulted. आज की डेट में जो इंसान धुआंधार एक्सप्लोइटेशन करना कर रहे हैं ना, जो टेक्नोलॉजी का यूज करके, उसकी वजह से आज की डेट में ग्रीन हाउस इफेक्ट की समस्या है, ओजोन लेयर डिप्लीट हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ग्लेशियर्स रिसीड कर रहे हैं, मतलब उनका लेवल कम हो रहा है, जमीन डिग्रेड होती जा रही है, तो ये समस्याएं बढ़ती जा रही हैं, क्लाइमेट चेंज हो रहा है। इसीलिए Neo Determinism का जो कॉन्सेप्ट है ये कहता है कि भैया हमें बैलेंस रिलेशनशिप स्टेब्लिश करने की जरूरत है बिटवीन मैन एंड एनवायरनमेंट। मतलब एनवायरनमेंट को उतना ही यूज करो जितना एनवायरनमेंट परमिट करता है। मैन को ग्रीडी बनने की जरूरत नहीं है, मतलब बस अपना नीड्स फुलफिल करने की जरूरत है। क्योंकि यार इंसान अगर जिस दिन ये समझ जाएगा कि भैया मैं परमानेंट नहीं हूँ, क्यों इतना ज्यादा हाई हाई कर रहे हो, क्यों इतना ज्यादा नेचर को बर्बाद कर रहे हो, जितनी जरूरत है उतना यूज करो, कोई दिक्कत ही नहीं आएगी। ठीक है, तो ये रहा हमारा Neo Determinism का कॉन्सेप्ट। आई होप आपको समझ में आया होगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, और अब तक आपने Lucky Education को सब्सक्राइब नहीं किया है तो subscribe it now so that you can receive further notifications related to these topics. Thank you, thank you so much. Keep learning, keep enjoying and God bless you all.